Madhya Pradesh में राजनीतिक घटनाक्रम बीते तीन दिन में तेजी से बदले हैं। एक तरफ Madhya Pradesh के अगले मुख्यमंत्री को चुनने को लेकर बीजेपी के अंदर भारी हलचल मची हुई है और इस बीच जिन सांसदों से बीजेपी ने इस्तीफे कराए हैं, अब उनको दिल्ली में स्थित सरकारी बंगलों को भी खाली करने के नोटिस मिल गए हैं। इस्तीफा देने के 24 घंटे में ही इन सांसदों को लोकसभा की आवास समिति द्वारा बंगला खाली करने के नोटिस मिल गए हैं। बीजेपी Madhya Pradesh के सात सांसद सामान्य पूल का हिस्सा हैं। इन सात सांसदों को बीजेपी ने Madhya Pradesh के विधानसभा चुनाव में उतारा था। इनमें से रीति पाठक, राकेश सिंह, राव उदय प्रताप सिंह, गणेश सिंह, फग्गन सिंह कुलस्ते, नरेंद्र सिंह तोमर और प्रहलाद पटेल हैं। इनमें से फग्गन सिंह कुलस्ते और गणेश सिंह अपने चुनाव हार चुके हैं, तो वहीं रीति पाठक, राकेश सिंह, राव उदय प्रताप सिंह, नरेंद्र सिंह तोमर, प्रहलाद पटेल से बीजेपी ने एक दिन पहले ही इस्तीफे ले लिए थे। इस तरह से इन पांच सांसदों को दिल्ली छोड़कर वापस Madhya Pradesh जाना होगा। ऐसे में इनको आवंटित किए गए सरकारी बंगले भी खाली करने होंगे। फर्क सिर्फ इतना है कि लोकसभा की आवास समिति ने फिलहाल रीति पाठक, राकेश सिंह, राव उदय प्रताप सिंह को बंगला खाली करने के नोटिस दिए हैं। शेष तीन सांसद नरेंद्र सिंह तोमर, प्रहलाद पटेल, फग्गन सिंह कुलस्ते ये मंत्री थे। इनको बंगले शहरी विकास मंत्रालय के माध्यम से आवंटित थे, लेकिन जल्द ही मंत्रालय से इनको भी नोटिस मिलेगा और इनको भी अपने बंगले खाली करने होंगे। वहीं सांसद गणेश सिंह के मामले में फिलहाल कोई निर्णय नहीं हुआ है। लोकसभा की आवास समिति द्वारा दिए गए नोटिस में बताया गया है कि इस्तीफा देने वाले सांसदों को अगले 30 दिन में बंगले खाली करने होंगे। बीजेपी सूत्रों के अनुसार पार्टी ये संदेश देना चाहती है कि नियम कानून सिर्फ विपक्षी सांसदों के लिए नहीं है, बल्कि नियम कानून बीजेपी के सांसदों पर भी मुस्तैदी से लागू होते हैं। इसलिए नजीर पेश करने इस्तीफा देने के 24 घंटे में ही इन सांसदों को बंगले खाली करने के नोटिस भी मिल गए हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।